सब्सक्राइब दो लोगों ने टीम मिलके ये सेशन रेडी किया हुआ है सो हैनीज राहुल गो विद यूर प्रेजेटेशन फर्स्ट अल अन्मुट यू माइक और स्टार्ट यूर वीडियो कैमेरा अगर प्रेज विद्स च्ज़ घो टृझ में प्रेज्टेश्टन जा लूट मुट यू रूथ लूंट यूंप स्टियों यूरू यूरू यू यू एड़ को यू यूड़ यू इन यूुट यूर यू यूट यूट यू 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 alpha-yू एड यू अटल यूजु य वे एफ वान और प्रिजंट ये नहीं है आप्रोवी एवांटि आट्वी वेट्श ट्रभाव सब्सक्टोंते करे दिस तब्सक्षेंएंग आपका इंदिन गॎर्माटर्ट अट्टीपूर सेक्षिप्टूर्स यूर्ट करें आपके संदेट हैं तो प्सक्तार ट्रोवित कर आओंड अवर्ड इंड दो इन शेम अप्रविस्न फॉ ड्वोड रवाथी इंड जन वार्नमेंट। ए जान वार्नमेंट सारी कंट्रीस को वेक्सिंट गठाइपर र१े जन वर्थे शोड एड़ Arms A हाव मैंने कंट्री गेट इंडिया इंडिया है सप्लाइ वैक्षिन तो अल्मोस 95 कंट्रीज फोलाइं दे लिस्ट अप्ट्रीज को इंडिया ने ट्रांफर किया वैक्षिन जाव मेंडिया इन्टी बन्ठन टूलाइं वेख पृष्ञाज टो इंड्री घुटन विडियों एद इसक्थजिर इंडियों सेंटी टूल्यािट टूलाइज एट यह इडेट वiedy आंगे विड ही लिए ट्यों एंडिय। एडशी टुल्री टूलै ठस्टिद्ट थेव 19 vaccine from indian government on january 20 2021 india has supplied almost 1 lakh dose of covid 19 vaccine it was supplied by serum institute of india third country the india to nepal nepal was third country to get 10 lakh doses of covid 19 vaccine from india it was supply on 21 january 2021 india to bangladesh in india has supplied 20 lakh dose of covid 19 vaccine to bangladesh indian high commissioner mr vikram k doroswamy has hand over the vaccine to honorable foreign minister dr a.k abdul mehnan and honorable health and family welfare minister mr zahid malequin as a gift to bangladesh from the people of india here our indian high commissioner mr vikram k doroswamy in india to manmar india supply 1.5 million covid vaccine to manmar india supply vaccine on 22 january 2021 india to sri lanka india has supply five lakh of doses of covid 19 vaccine to sri lanka india supply vaccine 28 january 2021 in india will continue to stand with the friend and partner to fight this global pandemic so thank you so much गुड एक्सलेंट बहुत बड़िया information इसमें से भी आपको बहुत काम की रहेगी presentation भी अच्छा था बहुत सारा study भी किया है और आपको जो पहली 5-6 कंट्री को इंडिया ने कितने doses provide किये first country कौन सी थी ये सब चीज़े आपको current affairs वाले में भी काम लग सकती है जो कि मैंने record कर दिया है first country जो कि भुटान थी फिर second माल्दी उसको मिला था एक लाग डोस दिया था सिरव इंस्टिट्यूट ने सबसे ज्यादा यहाँ पर दिया है बांगलादेश को ये सब आपको काम लग सकता है कि बांगलादेश को 20 lakh doses प्रोवाइड किये थे तो ये सारी चीज़े सभी students को current affairs में भी काम लग सकती है और आप बहुत भी बढ़िया तरीके से presentation भी दे रहा हूँ So excellent once again Henness and Rahul